नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ जायसवाल सर, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। साथियों, बात करेंगे आज के पेपर के एनालिसिस की बात करेंगे, आज के टॉपिक की बात करेंगे और इसकी प्रैक्टिस पेपर यहाँ पे आई बटन पे आपको लिंक दे दी गई, तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे प्रैक्टिस पेपर की बात करेंगे, खासतौर पर बाल विकास की बात करेंगे और पेडागॉजी की बात करेंगे। आइए पर्यावरण ईवीएस की बात कर लेते हैं, क्या क्या किस किस टॉपिक से कौन कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। तो अंतरिक्ष से आज दो प्रश्न पूछे गए हैं, एक चाइना मिसाइल से संबंधित प्रश्न पूछा गया है एंड अंतरिक्ष विभाग में इसरो को कब शामिल किया गया है, इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया है। प्रदूषण में सीएफसी से प्रश्न आया हुआ है एंड यहाँ पे बताया गया कि सबसे ठंडा मरुस्थल, जी हाँ पूछा गया है कि सबसे ठंडा मरुस्थल कौन सा होता है, काफ़ी सारे नाम दिए गए थे। एंड आयोडीन की कमी से होने वाला रोग, जी हाँ ये प्रश्न आया हुआ था। ये ईवीएस की बात करेंगे तो अंतरिक्ष के टॉपिक पर हम ऑलरेडी तीन वीडियो बना चुके हैं और स्पोर्ट्स से भी आज प्रश्न आया, स्पोर्ट्स का भी हम दो टॉपिक बना चुके हैं, सीएफसी का भी एक पूरा टॉपिक कवर कर दिया गया है, ठीक है, तो ज़रूर वहाँ पे आप लोगों को विजिट कर लेना है। और अगर बात करें कि स्पोर्ट्स से आज प्रश्न पूछा गया है कि सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले विकेट कीपर का नाम बताइए। देखिए सबसे ज़्यादा विकेट कीपर भारत की बात करें महेंद्र सिंह धोनी, लेकिन अगर पूरे विश्व की बात कर रहे हैं तो दक्षिण अफ्रीका के पूर्व wicket keeper Mark Boucher. Mark Boucher दक्षिण अफ्रीका के पूर्व विकेट कीपर हैं। मार्क बाउचर आज भी दुनिया के सबसे सफल विकेट कीपर हैं। दूसरा नाम आता है Adam Gilchrist, Australia. Adam Gilchrist दुनिया के कुछ चुनिंदा विकेट कीपर में से एक हैं, जिन्हें आज भी दुनिया का सबसे बेहतरीन विकेट कीपर बल्लेबाज कहा जाता है। एंड भारत में महेंद्र सिंह धोनी की बात करेंगे। पेडागॉजी आपके ईवीएस में ज़्यादा नहीं, आठ से दस प्रश्न जो है पेडागॉजी के प्रश्न आए थे और पेडागॉजी काफ़ी हार्ड पूछी गई है। और जैसा कि मानना ईवीएस का काफ़ी सारा चैप्टर यहाँ पे हार्ड पूछा गया है। बाल विकास की, बाल विकास की बात करूँ तो पेडागॉजी में आज जो है पंद्रह से लेके आपके सत्रह क्वेश्चन जो आपके पेडागॉजी पर पूछे गए प्रश्न हैं। एंड बाल विकास में जीन पियाजे जी से प्रश्न आया हुआ है, थार्नडाइक से प्रश्न पूछा गया है, कोहलबर्ग, इन डायरेक्टली नहीं पूछा जा रहा है, ठीक है, इनसे संबंधित इनका नाम जिक्र आएगा जरूर इन सिद्धांतों का, लेकिन इनसे संबंधित आपके प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो आपको इनको डिटेल के साथ पढ़ना पड़ेगा। सीखने के नियम से दो तीन से प्रश्न आए हुए थे, मनोविज्ञान साइकोलॉजी से तीन से चार प्रश्न पूछे गए थे और परिभाषा आपके दो से तीन परिभाषाएं पूछी गई थी। परिभाषा जरूर रट लीजिएगा और परिभाषा का हमने ऑलरेडी आपको वीडियो बनाए बनाया गया था कि बाल अवस्था, शैशवावस्था, किशोर अवस्था की जो महत्वपूर्ण परिभाषाएं हैं, मनोविज्ञान की जो महत्वपूर्ण परिभाषाएं हैं, सारे यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती हैं।
तो देखिए दो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, ईवीएस पर्यावरण होता है, तीस नंबर का जो होता है, तीस नंबर में साथियों अगर यहाँ पे ट्वेंटी प्लस स्कोर आएगा तभी सिलेक्शन की उम्मीद की जा सकती है। अगर ईवीएस में ट्वेंटी प्लस स्कोर आना बहुत ही ज़रूरी है। और इसी प्रकार बाल विकास की बात करें, बाल विकास में भी आपका ट्वेंटी प्लस स्कोर आना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे देखिए दो सब्जेक्ट में आपके चालीस अंक हो जाते हैं, ठीक है। बचता है आपका गणित। गणित की चैप्टर की बात करें, सरलीकरण से आज ज़्यादा प्रश्न आए हुए हैं, अनुपात से एक ही प्रश्न आया, प्रतिशत से एक प्रश्न आया हुआ है, संख्या बदलने वाले क्रम जैसे आपके गुणा को माइनस करना, माइनस को गुणा करना, ऐसे दो प्रश्न आए हुए हैं। आयु से आज एक प्रश्न आया हुआ है, बहुलीकरण से प्रश्न आ रहे हैं, त्रिभुज की माप से एक प्रश्न आया हुआ है, ठीक है। तो त्रिभुज की माप आ जाता है, कभी वृत्त वाला आ जाता है, कभी कुछ आ जाता है। जैसे कल एक वृत्त वाला प्रश्न आया था कि ये वृत्त मतलब दो है, एक वृत्त की त्रिज्या दी गई थी, दूसरे वृत्त की त्रिज्या दी गई थी, और ये सड़क वाला रास्ता, एक गार्डन बताया गया था कि वृत्त के सर्किल आकार का कोई रास्ता है, गार्डन है, और इसका हमें क्षेत्रफल निकालना था। देखिए तो छोटी वाली त्रिज्या है, पहले छोटे वाले वृत्त का क्षेत्रफल निकाल लीजिए, पाई आर स्क्वायर होता है, फिर इसके बाद दूसरे वाले निकाल लीजिए, तो फिर दोनों को माइनस कर दीजिए, तो वो आपका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार के प्रश्न तो सिंपल से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, एल्जेब्रा वाले प्रश्न आ रहे हैं, बीजगणित से प्रश्न पूछी जा रही है, ठीक है। तो समीकरण वाले आपको गुणा करना चाहिए, जैसे दो एक्स स्क्वायर धन तीन एक्स स्क्वायर आ गया, इंटू आपका दे दिया गया टू एक्स माइनस वन, इनका गुणा बराबर होगा मान, ठीक है। इस प्रकार के प्रश्न दिए गए थे, ठीक है। कल के एग्जाम में की बात करें, दो तीन प्रश्न इस प्रकार के पूछे गए थे, बाकी सिंपल ही इसी प्रकार के प्रश्न हैं। और पेडागॉजी के आज दस से बारह प्रश्न आए हुए हैं, अधिगम, अक्षमता, निगमन, आगमन, भाषा, इनसे संबंधित प्रश्न पूछे गए, ठीक है। तो मैथ्स, पेडागॉजी, बाल विकास और ईवीएस ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये तीन चैप्टर अगर आपके अच्छे चले गए तो आपको समझ लीजिए कि हंड्रेड या एक सौ पाँच प्लस स्कोर आपका आसानी से हो जाता है, और इसके प्लस हो जाएगा तो आपको पता है सिलेक्शन की उम्मीद हो जाती है। जी हाँ, एक सौ दस के अगर ऊपर चला जाता है तो सिलेक्शन यहाँ पे सर्वोपरि हो जाएगा, जिस तरह से कट ऑफ जा रहा है, जिस तरह डेली हम देख रहे हैं एनालिसिस, ठीक है। बाकी आफ्टर एग्जाम जो है हम आपको करेंगे। और देखिए हम एक यहाँ पे छब्बीस से सत्ताईस तारीख को हमें एक बेरोजगार की कर रहे हैं, जिससे mp varg 3 के लिए पोस्ट के लिए भी करना है, mp varg 3 में पोस्ट की वृद्धि की जाए, ठीक है। इसके लिए हम चलाएंगे तो आपको बता दिया जाएगा एक दिन पहले, ठीक है। तो आप लोगों को आना है, लाइव लाइव उस दिन रहेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले आंसर्स की बात कर चुके हैं, ईवीएस की बात करेंगे एंड बाल विकास की बात होगी, गणित की बात होगी, ठीक है। अब बात करेंगे हिंदी में। देखिए हिंदी में काफ़ी सारा आज चैप्टर पूछा गया है, विलोम, पर्यायवाची, ठीक है, आपका समास, छंद, ठीक है, जैसे हिंदी भाषा का प्रयोग कब किया गया था, एक ऐसा प्रश्न आया था, हिस्ट्री से संबंधित आया था कि हिंदी भाषा का जो प्रयोग कब किया गया था। और बाकी जो आपके अपठित गद्यांश, पद्यांश, पोएट्री होती है, उन्हीं से विलोम, पर्यायवाची, समास, छंद, कारक, कहावतें पूछी जाती हैं, ठीक है। तो ये आपको चैप्टर क्लियर कर लेना है। और ये आज पूछा गया था कि हिंदी में जो है समास कितने प्रकार के होते हैं। जी हाँ, पाँच प्रकार की, छः प्रकार की, चार प्रकार की, आठ प्रकार की, सात प्रकार की, सभी बताइएगा। तो समास पढ़ लीजिए इनका, ये भी पढ़ लीजिए कितने प्रकार के होते हैं, संधि पढ़ लीजिए, ठीक है। और लकार वगैरह तो संस्कृत में, पेडागॉजी में देखिए भाषा संबंधी ज़्यादा प्रश्न पूछे जा रहे हैं, अनुकरण, प्रयोग विधि, दृश्य सबसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं। एंड संस्कृत की बात करें, देखिए संस्कृत में संधि से आज दो प्रश्न आए हुए हैं। जी हाँ, संधि से दो या तीन प्रश्न आए हुए हैं। एंड समास से एक प्रश्न आया हुआ है। एंड लकार से एक प्रश्न आया हुआ है आपके। और अव्यय से प्रश्न आया हुआ है जी आज आज आपके अव्यय से प्रश्न आया हुआ है। एंड प्रत्यय से भी प्रश्न आया हुआ है। एंड संस्कृत पेडागॉजी की बात करें तो भाषा संबंधित पूछी जा रही है। हिंदी के पेडागॉजी जैसे आपकी, उसी प्रकार आपकी संस्कृत की भी पेडागॉजी है, सेम सेम है, ठीक है। और पेडागॉजी संस्कृत में बारह से तेरह प्रश्न जो है पूछे गए हैं। और संस्कृत में पेडागॉजी की बात करें तो बहुत ही टफ यहाँ पे पूछी जा रही है। ख़ासतौर पर आपका तीन चैप्टर पे फोकस करना है। ईवीएस पे फोकस कर लीजिए एंड स्पोर्ट्स पढ़ लीजिएगा, और अंतरिक्ष वाला जो कि सन वाले हैं, सन वाले ज़्यादा, क्योंकि जब आपको पता होंगे तभी कर पाएंगे। एंड बाल विकास के जितने प्रैक्टिस पेपर हमने किया वो कर लीजिएगा। एंड जितना हो सके। एंड इनका जो अपने मनोविज्ञान के नाम बताया, जीन पियाजे जी, थॉर्नडाइक, कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की, ठीक है, इनसे ही संबंधित प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो डायरेक्टली इनका सिद्धांत न पूछ के इस इनके सिद्धांत के उदाहरण है, एग्जाम्पल है, वहाँ से प्रश्न जो है पूछे जा रहे हैं। तो ये पूरा बहुत ही इंपॉर्टेंट एनालिसिस था। अगर आपका एग्जाम अगले दिन है तो इन टॉपिक पर ज़्यादा कवर करें, फोकस करें। टॉपिक्स लगभग सेम ही आ रहा है, केवल क्वेश्चन बदल रहे हैं, सेम क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं, ये जान जाइएगा, ठीक है। तो आप लोगों को ध्यानपूर्वक देखना है, अच्छे तरीके से तैयारी करना है ताकि सिलेक्शन पाएँ, क्योंकि बहुत ही कम यहाँ पे स्कोर हो रहा है। और बाकी आफ्टर एग्जाम हम, ठीक है, पोस्ट के लिए ज़रूर मांग करेंगे। और ठीक है, तो आप लोगों को सपोर्ट चाहिए।